तो भाई आ गई है गणेश चतुर्थी, साथ ही आ रहे हैं बहुत सारे त्यौहार। ऐसे में besan ke laddu और मीठा खाना तो बनता है। और अगर बात हो यहाँ पर besan ke laddu तो ये किसको नहीं पसंद होते हैं। तो आज हम बनाएँगे वही besan ke laddu सिर्फ एक चम्मच घी में, बिना चाशनी, बिना मावा, बिना दूध के और बहुत फटाफट से एकदम परफेक्ट बिना बिगड़े। और उसके लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना होगा, छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना होगा, जिससे आपके laddu एकदम मुंह में घुल जाने वाले दानेदार बनकर तैयार होंगे। साथ ही हम इससे modak भी बनाएंगे। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें एक पैन या कढ़ाई ले लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, एक कप या कटोरी सेट कर लेना है। उसी से हम सारा मेज़रमेंट करेंगे। यहाँ पर मैंने एक कटोरी से ले ली है और उसी से एक कटोरी भरकर बेसन लिया है। साथ ही में हम इसको बनाने वाले हैं एक चम्मच घी से। तो मैंने यहाँ पर सिर्फ एक चम्मच घी डाला है। अब सबसे ख़ास बात यह है कि आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि इसको भूनना कैसे है, क्योंकि जब भी हम besan ke laddu बनाते हैं तो इसमें भुनाई बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो आपको क्या करना है, इसको आराम से लो टू मीडियम फ्लेम पर सात से आठ मिनट तक भूनना है। बट अभी ये काम पूरा नहीं हुआ है, अभी हमें लड्डुओं को बनाना है दानेदार। तो इसको दानेदार बनाने के लिए हम इसमें एक ख़ास चीज़ मिलाएंगे, जिसको डालने के बाद हमारे laddu एकदम दानेदार बनकर तैयार होंगे। तो उसके लिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ दो चम्मच सूजी, यानी कि रवा, कोई भी ले सकते हैं, मीडियम या पतला जैसा भी आपके पास है, उसको ऐड कर देंगे। और अब इसको आराम से आपको भूनना है, लगातार चलाते हुए आप भूनेंगे। मैंने यहाँ पर एक चम्मच घी का यूज़ किया है, बट अगर आप ज़्यादा डालना चाहते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसमें भरकर घी डाल सकते हैं, बहुत टेस्टी ये laddu बनकर तैयार होंगे। अदरवाइज़ ये एक चम्मच घी में भी बढ़िया बनकर तैयार हो जाएंगे। लगभग आठ से दस मिनट मैंने इसको भूना तो आप देख सकते हैं एकदम से इसका कलर चेंज हो गया है, बहुत ही बढ़िया वाली बेसन की खुशबू आने लग गई है। और बस अभी हमें क्या करना है, फ्लेम को ऑफ कर देना और उसको लगातार चलाएंगे, क्योंकि कढ़ाई गर्म है, नहीं तो ये नीचे से जल सकता है। दूसरी कढ़ाई में मैंने उसको ट्रांसफ़र कर लिया है। अभी सेम कटोरी से मैं क्या कर रही हूँ, एक कटोरी चीनी ले रही हूँ। एक कटोरी बेसन में एक कटोरी चीनी एकदम परफेक्ट रहेगी। उसके बाद आधा कटोरी पानी ले लेंगे। फ्रेंड्स, जब भी हम laddu बनाते हैं ना, चाशनी की बहुत टेंशन होती है, क्योंकि कभी चाशनी गाढ़ी या हो जाती, कभी पतली हो जाती, तो laddu बिगड़ जाते हैं। बट इस तरह से आप बनाएंगे ना तो बिल्कुल laddu नहीं बिगड़ेंगे। उसके लिए आपको क्या करना, चाशनी को बस ऐसा बनाना है कि अच्छी से चिपचिपी हो जाए। पाँच छः मिनट में ये देखिए अच्छे से उबल गई और एकदम चिपचिपी चाशनी बनकर तैयार हो गई है। आपको कोई भी तार नहीं लेना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है, नहीं तो आपके laddu बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएंगे। जैसे ही ये अच्छे से उबलने लग जाएगी और इस तरह से चिपचिपी हो जाएगी तो आपको लो फ्लेम को कर देना है एकदम से लो, ठीक है। और उसके बाद हमें क्या करना है, इसमें थोड़ा सा फ्लेवर ऐड करने के लिए मैं डाल रही हूँ इलायची पाउडर और उसमें थोड़ा सा लेमन फूड कलर, एकदम ऑप्शनल है, बट इलायची पाउडर और लेमन फूड कलर से laddu का टेस्ट और कलर दोनों ही बहुत अच्छा बन करके आएगा। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है, फ्लेम को रखना है लो। और अब हम क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डाल देंगे हमारा बेसन। आराम से इसमें बेसन डाल देंगे।
फ्लेम को आपको बिल्कुल लो रखना है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इस स्टेज पर आकर आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं अभी बिना ड्राई फ्रूट के ही आपको बना करके बता रही हूँ। अभी आपको क्या करना है, एक ख़ास बात का और ध्यान रखना है। अगर आपको थोड़े से गीले और सॉफ्ट laddu पसंद है तो आप इसको सिर्फ एक मिनट तक पकाएंगे लो फ्लेम पर। और अगर आपको थोड़े से हार्ड और भुरभुरे laddu पसंद है, थोड़े से दानेदार, तो उसके लिए दो तीन मिनट हम इसको लो फ्लेम पर पकाएंगे। ये देखिए, ये अच्छे से पकने लग जाएगा। चीनी बहुत तेज़ गर्म है तो ये आराम से फटाफट से पकने लग जाएगा और थिक हो जाएगा। यहाँ पर मैं इसमें दो चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा ऐड कर रही हूँ। इससे laddu थोड़े से दानेदार और टेस्टी बनकर तैयार होंगे। तो ये देखिए अच्छे से थिक होने लग गया है। मैंने फ्लेम को ऑफ कर दिया है दो तीन मिनट के बाद ही। और अब मैं क्या करूँगी, इसको लगातार इस तरह से मिलाऊंगी। जैसे जैसे आप इसको चलाएंगे ना तो ये थिक होने लग जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आप बिगिनर्स हैं और आपको mithai बनाना नहीं आता तो मैं आपको एक बात बता देती हूँ। अगर आपको लग रहा है कि आपका जो बैटर है ज़्यादा थिक हो गया है, टूट रहा है, laddu नहीं बन रहे हैं, तो आप इसमें थोड़ा सा दूध मिला लीजिए। और अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा सा गीला ये हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा बेसन भून कर या कोकोनट पाउडर डालेंगे तो ये आराम से अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा, या फिर आप इसको गैस पे एक दो मिनट के लिए और पका लीजिए। और उसके बाद बढ़िया से इसको थोड़ा सा मसल लेना है। हल्का सा जब ये गर्म रहेगा तभी आप इसके laddu बना लीजिए, क्योंकि ये ठंडा होकर थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। साथ ही में मैं आपको मोल्ड में modak बनाना भी बता देती हूँ। और फ्रेंड्स, अगर आपके पास मोल्ड नहीं है और आप bina mold के modak देखना चाहते हैं के लिए आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, वह वहाँ पर मैं आपको लिंक दे दूँगी। मैंने वहाँ पर bina mold के भी modak बनाना बताया है। बहुत आसान होता है मोल्ड से modak बनाना। इस तरीके से अच्छे से इसको दबाना है और सारा गैप हमें भर देना है। थोड़ा सा और हम इसमें डाल देंगे मिक्सचर, जिससे कि बहुत अच्छे शेप में हमारा modak बनकर तैयार होगा। और फ्रेंड, आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और ऐसी बढ़िया वाली रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो ये लीजिए, त्योहारों में बनाइए, गणेश चतुर्थी पे बनाइए, बहुत फटाफट वाले हमारे laddu बनकर तैयार हो गए हैं। बिना बिगड़े एकदम परफेक्ट ये laddu बनकर तैयार होंगे और बहुत कम घी में, बहुत कम सामान में आप इसको बना करके तैयार कर लेंगे। तो इनको ज़रूर से बनाइएगा, खाइएगा, खिलाइएगा। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपके laddu कैसे बने।